What's going on guys, RG here. मैं आ गया हूँ आप लोगों के लिए लेके एक और वीडियो। bigg boss वाले ना अपने आप को खुद ही एक्सपोज कर देते हैं। एक्सपोज कैसे कर देते हैं कि इनकी जो स्क्रिप्टेड स्ट्रेटजी है कहीं ना कहीं पे नजर आने लग जाती है। इनको लग रहा है साला टीवी पे शो चला रहे हैं, वहाँ पे हम कुछ भी करेंगे चलेगा। यहाँ पे 24 आवर लाइव के अंदर इन्होंने खुद को पचासों बार एक्सपोज किया पूरे सीजन में। इस बार तो अलग ही लेवल पे चले गए हैं। अलग लेवल पे इसलिए चले गए क्योंकि अभी अभी क्लियरली डिसाइड हो चुका है कि fukra insaan, ठीक है, elvish yadav, elvish yadav almost confirm ही है, fukra insaan, बेबिका और पूजा भट्ट फिनाले का पार्ट है, राइट। तीनों फिनाले में पहुंच चुके हैं, चाहे वो स्क्रिप्ट थी चाहे जो भी था, चलो अब पहुंच तो चुके ही हैं, ठीक है। लेकिन जो फिनाले वीक का इन्होंने थंबनेल और पोस्टर लगाया है उसके अंदर manisha rani भी नहीं है, जिया शंकर भी नहीं है, बेबिका भी नहीं है। समझ में आता कि चलो तीनों की फोटो लगती फिनाले वीक के नाम पे, क्योंकि चाहे वो तीनों नॉमिनेटेड थे या तो उन तीनों की लगती, या तो जो तीनों फिनाले में पहुंच गए हैं उन तीनों की लगती। यहाँ पे bigg boss ने जो अभी अपना थंबनेल लगाया है वो लगाया है ये वाला, जिसके अंदर सेंटर के अंदर पूजा भट्ट जी खड़ी हैं, एक तरफ elvish yadav, दूसरी तरफ fukra insaan. तो भाई ये क्लियर इंटेंशन दर्शाता है कि Pooja Bhatt is always put to the centre by Bigg Boss. उनके हिसाब से फिल्मों से हैं तो वो सेंटर में लीड रोल कर रही हैं। पता नहीं कौन सी दुनिया में जी रहे हैं बहनचोद, समझ में नहीं आ रहा मुझे। लेकिन ये इनडायरेक्ट वे है, तुम्हें मैं बता दूं, ये बताने का कि टॉप थ्री में नज़र आने वाले हैं elvish yadav, पूजा भट्ट और fukra insaan. तो ये नंबर आप कैसे भी इमेजिन कर सकते हो। बाकी दो बजे तो वोटिंग ख़त्म हो ही गई है, रिजल्ट आ ही जाएगा मिड वीक एविक्शन का, तो तुम्हें पता भी लग जाएगा कि होने क्या वाला है। और मेरे हिसाब से टॉप फाइव मैंने जो तुम्हें बताए थे पहले एपिसोड में वो ही हैं, apart from Elvish, because Elvish उस टाइम पे पहले एपिसोड में नहीं थे, और एल्विश के आने के बाद जो मैंने टॉप फाइव बताए वो भी सेम है। तो मतलब मैंने पहले दिन बताया था it was Abhishek, Pooja Bhatt, Manisha Rani, Bebika, Jiya, ठीक है। अब क्या हो रहा है, जिया और manisha rani सकते में है, उसकी जगह elvish yadav आ चुके हैं क्योंकि वाइल्ड कार्ड आ गए। अब नंबर पाँच पे जो आएगा मनीषा या जिया में से नाइन्टी परसेंट मनीषा आएगी, दस परसेंट अगर स्क्रिप्ट की ज़रूरत हुई तो जिया आ सकती है, ठीक है। मान लो चलो जिया और मनीषा भी आ जाते हैं, लेकिन टॉप फोर मैंने तुम्हें बता दिए। अगर मनीषा आती है तो मनीषा नंबर तीन पर, नंबर चार पर रहने वाली है। Number one will be Elvish Yadav, number two will be Fukra Insaan. मैं नंबर के हिसाब से बा, बात कर रहा हूँ कि जो नंबर्स बॉस मीटर पे या वोटिंग के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। नंबर वन पे elvish yadav, नंबर टू पे अभिषेक fukra insaan, नंबर तीन पे आपको पूजा भट्ट दिखती हैं, नंबर चार पे manisha rani, नंबर पाँच पे बेबिका, क्योंकि अब वो है फिनाले में बिना पब्लिक वोटिंग के, हालांकि जनता सब कुछ डिसाइड करती है एज पर द मेकर्स। तो अगर हम बात करें यहाँ पे कि elvish yadav और fukra insaan के केस में नंबर वन नंबर टू क्या होगा वो आपके वोटिंग और आपके प्यार के ऊपर डिपेंड करता है। दबा के वोट करो जिसको आप प्यार करते हो, जिसको आप सपोर्ट करते हो, करते रहो। लेकिन एक चीज़ मैं तुम्हें बता देता हूँ, पूजा भट्ट टॉप थ्री के अंदर कोई गेम कर सकती है, तो इस चीज़ पे ध्यान रखना। और हाँ, गालियाँ पड़ेंगी बहुत ज़्यादा इन लोगों को, सालों को। टॉप थ्री में अगर पूजा भट्ट को ले आए ना मनीषा के होते हुए, मनीषा को बाहर निकालने का रीज़न तुम्हें मैं बता देता हूँ कि आज अगर दस परसेंट चांसेस जो मनीषा के बाहर जाने के हैं वो ये भी हो सकते हैं कि पूजा अगर मनीषा आती है तो there will be ninety percent chances के मनीषा जेन्युइन वोटिंग के हिसाब से नंबर तीन पे चले और पूजा भट्ट नंबर चार पे आ जाए या पाँच पे आ जाए। तो यहाँ पे क्या है कि manisha rani अगर रास्ते से हट गई, फिर जिया बेबिका से कोई लेना देना किसी को है नहीं, तो नंबर थ्री रैंक सिक्योर किया जा सकता है पूजा भट्ट के लिए। तो वो एक चीज़ है। बाकी आपको क्या लगता है आप बताओ। पोस्टर के ऊपर एक नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट और दो फिनाले फाइनलिस्ट समझ में नहीं आए मुझे। और या तो होता कि सारे नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट होते, या होता कि सारे फिनाले वाले कंटेस्टेंट होते, तो तीन तीन में डिवाइडेड थे। ये हो नहीं रहा है, पर तुम्हें क्या लगता है कौन होने वाला है? तो इनडायरेक्ट इंटेंशन शो कर दी है bigg boss ने अपनी फिनाले के लिए। बाकी जहाँ तक मुझे लग रहा है इस टाइम पे अगर नंबर गेम की बात करो तो elvish yadav जीतना बनता है, और अगर ओवरऑल bigg boss की गेम की बात करो तो fukra insaan का जीतना बनता है। तो देखो भाई, एंड में तो फैंस का प्यार है, सपोर्ट है जनता का, जितना सपोर्ट जिसको मिलेगा वो जीतेगा। अपने को तो अगर एक वोट फुकरे को देनी है तो दूसरी एल्विश को देनी है, दूसरी पहली एल्विश को देनी है तो दूसरी फुकरे को देनी है। मैं तो दोनों में से कोई जीते, मेरे लिए तो कम्युनिटी में ट्रॉफी आ रही है, अपन उतने में ही खुश हैं। तो सपोर्ट करो, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Will see you in another video guys. जय हिंद, मिलता हूँ बहुत जल्दी।